हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज हम फिर से आपके लिए लेकर के आए हैं एक और इंपॉर्टेंट एंड बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है आपका ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस को लेकर के। B.Com पढ़ रहे हैं, बीए कर रहे हैं या फिर कोई भी एग्जामिनेशन देना चाह रहे हैं जो कि आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर के या फिर बिजनेस को लेकर के, तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या है आज का टॉपिक? ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। टॉपिक स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली जितनी भी लेटेस्ट वीडियो होंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आफ्टर ऑल आप एक बिजनेस क्यों स्टार्ट करते हैं? आप अपने आप को ही सोचिए कि आप अगर कल को बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं या अभी आपके दिमाग में ये चीज़ है या अभी आपका मन में ऐसी चीज़ है, तो आफ्टर ऑल क्यों करना चाह रहे हैं? वाई? क्यों आपको अपनी नींद उड़ानी है? क्यों आपको अपना सुख चैन जो है वो छिनवाना है? क्यों आपको अपनी रातों की नींद खराब करनी है? आराम से बैठो, सैलरीड एम्प्लॉय बनो, अपना अ, महीने का जो भी मिलता है वो लो और ख़त्म करो बात। क्यों करना चाह रहे हो बिज़नेस? तो यहाँ पे जो बिज़नेस करने का उद्देश्य है उसको तीन भागों में बांटा गया है जिसको आज हम समझेंगे। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस में भी categorize under three, under these headings. यहाँ पे जो है तीन हेडिंग हमने ली है। पहला है इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, दूसरा है ह्यूमन ऑब्जेक्टिव, तीसरा है सोशल ऑब्जेक्टिव। अब जब भी आप कोई काम करते हो तो उसमें आपके कई तरीके के ऑब्जेक्टिव छुपे हुए होते हैं। ऑब्जेक्टिव का मतलब है उद्देश्य। आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो वहाँ पे आपका जो है ऑब्जेक्टिव तीन भागों में बांट दिया है, यानी कि जितने भी ऑब्जेक्टिव हैं उसको तीन भागों में क्लासीफाई कर दिया है, इन शॉर्ट अगर बोला जाए तो। तो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव का जो पॉइंट है उसके अंदर जो आपके पॉइंट्स आते हैं वो है प्रॉफिट अर्निंग। सबसे पहले ये जान लीजिए इकोनॉमिक का मतलब क्या है, economic and non economic. Economic यानी कि ऐसी एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की जब हम बात करते हैं तो ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि आपके प्रॉफिट अर्निंग के पर्पज़ से आप करते हो, एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जहाँ पे आप कुछ काम कर रहे हो बट आपका जो मेन मोटिव है that is not a profit earning का मोटिव। यहाँ पे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव की जब बात करेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे प्रॉफिट अर्निंग की, because पैसा बोलता है भैया, पैसा ही पैसा है, पैसा है तो सब कुछ है। तो profit is the basic incentive to business pursuits, यानी कि जो प्रॉफिट है वो आपके बिजनेस के लिए बेसिक इंसेंटिव है। तो यहाँ पे आपका जो पहला मोटिव है, पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो है प्रॉफिट अर्न करना। A business needs profit not only for existence but also for expansion and diversification. अब प्रॉफिट आपको सिर्फ इसलिए नहीं चाहिए कि आपका बिजनेस चलता रहे, कि प्रॉफिट होगा तो चलेगा, नहीं होगा तो कल को जो है सेठ जी बंद करके बैठ जाएंगे, ऐसा नहीं है। आप जो है प्रॉफिट अर्न करना चाहते हो ताकि आपका बिजनेस चलता तो रहे, ये भी पहला पॉइंट है। प्लस आप अपने बिजनेस को और ज़्यादा और ज़्यादा एक्सपेंड कर सको और ज़्यादा डाइवर्सिफाई कर सको कि है अभी तक मैं सिर्फ तंबाकू बेच रहा था, मैं ड्रग्स भी बेचूंगा। तो यहाँ क्या है, डाइवर्सिफिकेशन हो गई कि एक जगह से दूसरी जगह भी जा रहे हो और एक्सपेंशन भी कर रहे हो कि अभी सिर्फ मैं मुंबई में बेच रहा था, मैं गोवा में भी बेचूंगा। तो ये क्या है, एक्सपैंड करना, ठीक है, एक्सपेंशन करना। तो ये आपका है पहला पॉइंट जो कि है प्रॉफिट अर्न करना।
दूसरा यहाँ पे आता है प्रोडक्शन ऑफ गुड्स। अब प्रॉफिट अर्न करना है तो ऐसे तो होगा ही नहीं, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट अर्न करने के लिए कुछ तो आपको चाहिए। अब कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे गुड्स आपको चाहिए या सर्विस आपको चाहिए, तभी आप उसको बेचोगे और प्रॉफिट अर्न कर पाओगे। अब गुड्स या सर्विस जो भी आप बेच रहे हो उसको आप जो है बेच के प्रॉफिट अर्न करोगे, बट उसको आपको पहले प्रोड्यूस करना पड़ेगा, या फिर अगर आप बाहर से बाहर खरीद रहे हो या बाहर से खरीद के बाहर बेच रहे हो, that is another point. But अगर आप खुद बना करके बेचना चाह रहे हो तो दूसरा पॉइंट आ जाता है प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, यानी जो गुड्स आप बेच करके प्रॉफिट अर्न करना चाह रहे हो उनको पहले बना तो लो। The profit can be earned only when exchange of goods and service take place. आपका प्रॉफिट तभी हो सकता है जब आप क्या करो, गुड्स एंड सर्विस को एक्सचेंज कर रहे हो। So another objective of business, जो दूसरा ऑब्जेक्टिव है बिजनेस का वो क्या है, to produce goods and sell them to the consumer, कि गुड्स बनाना, प्रोड्यूस करना और उसको जो है कंज्यूमर तक बेचना। Third one is creating market. Goods बेचना है, कहाँ बेचोगे, मार्केट क्रिएट करनी पड़ेगी। The aim of business is to sell product. Business का एम होता है प्रोडक्ट सेल करना ताकि उससे प्रॉफिट जनरेट हो सके। अब प्रॉफिट जो है गुड्स आप जो बेचना चाह रहे हो कहाँ बेचोगे, मार्केट बनानी पड़ेगी। Market consist of those efforts which effect transfer in ownership of goods and care for their physical distribution. Market क्या है, मार्केट कंसिस्ट होती है उस एफर्ट्स से, उस आपके एफर्ट्स से जहाँ पे आप which effect transfer of ownership, जो भी आपके गुड्स हैं उसकी ऑनरशिप आप जहाँ ट्रांसफ़र कर सको और साथ ही साथ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कर सको उन गुड्स का। Market covers all those activities which relate to the creation of time, place and possession uh, utility. Market में कौन कौन सी चीज़ें कवर हो रही हैं यहाँ पे, कि वो सारी एक्टिविटीज़ जहाँ पे आपके रिलेटेड होती हैं क्रिएशन ऑफ टाइम, प्लेस बनाना, पोजीशन करना, यूटिलिटी का। Next one is the technological improvement. अब क्या हो रहा है आज के टाइम में तो टेक्नोलॉजी यूँ से यूँ होती है, ठीक है, यूँ से यूँ होती है, आपको पता भी नहीं चलता, इतनी टेक्नोलॉजी का इम्प्रूवमेंट हो रहा है। अभी मैं यहाँ पे बैठी हूँ, आपको जो है अभी पता नहीं होगा, काफ़ी जगह क्या हो गया, रोबोटिक्स से आपके ऑपरेशंस हो रहे हैं, कई चीज़ें ऐसी ऐसी हो रही हैं जो हम सोच भी नहीं सकते। तो टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट, इतनी टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूव हो रही है जो कि आप नहीं सोच सकते। तो बिज़नेस को जो है अगर अच्छे तरीके से प्रॉफिट अर्न करना है तो उसको प्रोडक्शन अच्छा करना पड़ेगा, प्रोडक्शन अच्छा करना है तो उसको जो है न्यू न्यू टेक्नोलॉजी के साथ चलना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप वही हाथ से घोड़ा गाड़ी चलाते रह गए तो जो है टेस्ला कंपनी का ऑब्वियसली आगे निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि that that person is going with the technology, वो क्या है नई नई टेक्नोलॉजी के साथ चल रहा है, तो वो मार्केट में अपनी अच्छी प्लेस बना लेगा और आप जो है गुप्त होकर के पीछे बैठ जाएंगे, वहाँ पे आपको कोई भी नहीं पूछेगा। अब business should always try to use new method of production. इसलिए बिजनेस को क्या करना चाहिए, नए नए मेथड जो भी प्रोडक्शन के हैं उसके साथ चलना चाहिए, उसी को साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए।
The businessman should try to devise new methods so that he may keep pace with the changing business world. और उसी के साथ साथ उसको क्या करना चाहिए, जो भी नए नए मेथड्स आ रहे हैं उसके साथ भी उसको देखना चाहिए, अपना ध्यान रखना चाहिए, ताकि जो बिज़नेस का चेंजिंग वर्ल्ड हो रहा है, जो बिज़नेस में चीज़ें चेंज हो रही है, उसके साथ साथ वो जो है अपना प्लेस भी अपना बना करके रखें। ये तो बात हुई इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव की, जहाँ पे पैसे की बात होती है कि भैया प्रॉफिट अर्न करना है, प्रॉफिट अर्न करना है तो भैया गुड्स और बनाने पड़ेंगे, गुड्स बनाने हैं पर बेचेंगे कहाँ, तो उसके लिए मार्केट बनाना पड़ेगा। मार्केट तो बना लिया, अब क्या किया हमने, मार्केट बना लिया, सामान बेच लिया, अब मार्केट में कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिटर भी है, वो नई टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, तो हम भी न्यू टेक्नोलॉजी के इंप्रूवमेंट करेंगे। That is related to your economic objective, ये आपकी इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव है। Now come to human objective, ठीक है, हम इंसान है, ह्यूमन की भी कोई ऑब्जेक्टिव होंगे। तो पहला है वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉयज़। अब आपने बिजनेस किया है तो ऑब्वियसली वहाँ पे बहुत सारे लोग होंगे, आप अकेले अपना काम नहीं कर सकते, अकेले सब कुछ नहीं कर सकते, आप सुपरमैन नहीं हो, आप शक्तिमान नहीं हो, आपको जो है लोगों की आवश्यकता पड़ेगी। तो वहाँ पे आप क्या करोगे, अब आपके जो भी लोग आपके साथ इंक्लूड हैं, आपके साथ जो भी एज एन एम्प्लॉय जुड़े हुए हैं, तो उनका भी वेलफेयर आपको देखना पड़ेगा, तो उनको भी ध्यान में रख करके आप अपने बिजनेस की चीज़ें देखोगे। The old theory that workers should be forced to get more work is no longer valid. अब पहले क्या होता था कि लोगों को के अंदर एक थ्योरी थी कि वर्कर्स को जो है आप फोर्स करके जितना काम निकलवाना है आप निकलवा सकते हो, बट आज के टाइम में ऐसा नहीं है। आज के टाइम में वर्कर्स बहुत स्मार्ट है, आज के टाइम में वर्कर्स आपको कच्चा चबा जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। मैं ये नहीं कह रही कि सभी ऐसे होते हैं, बट एक आज के टाइम की बात करें तो आज के लोगों के पास जो है नॉलेज है, उनको पता है कहाँ क्या कितना जो है लोग फ़ायदा उठाते हैं, तो इसलिए वो भी जानते हैं कितना काम करना है कितना नहीं। रूल्स एंड रेगुलेशंस इतने आ गए हैं, लॉज इतने आ गए हैं कि आप उनसे जो है आप उनको अत्याचार नहीं कर सकते, जो कि बहुत पहले टाइम पे हुआ करता था। The employees of an enterprises help in increasing the profitability and they should also be given a due share in profit. अब वही एम्प्लॉय जो है आपके लिए काम कर रहे हैं तभी जाकर के आप प्रॉफिट कमा पा रहे हो, और आप इतना प्रॉफिट कमा पा रहे हो क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा काम किया है, तो ऑब्वियसली उनको भी उनका एक प्रॉफिट का शेयर मिलना चाहिए। It may be in the form of bonus, increased allowance and और spending money on their welfare. अब वो किस किस रूप में मिल सकता है, या तो उनको बोनस के रूप में मिले, या फिर उनका अलाउंस इंक्रीज हो जाए, या फिर उनकी वेलफेयर के लिए आप उनका मनी कुछ स्पेंड करो। वेलफेयर के लिए यानी उनको अपने वर्क प्लेस पे कुछ अच्छी चीज़ें प्रोवाइड करवा दो ताकि उनको लगे हाँ काम करने में मज़ा आ रहा है, और ये सारी चीज़ें। सेटिस्फैक्शन ऑफ कंज्यूमर। अब देखो आपका कंज्यूमर क्या है, वो भी बेचारा ह्यूमन है, ठीक है, वो ह्यूमन है, ठीक है। अब यहाँ पे उनका सेटिस्फैक्शन भी ज़रूरी है। When we talk about the human objective, हम पहले तो ये देखते हैं कि हमारे जो है हमारे खुद के घर के अंदर के लोग खुश रहें, यानी हमारे एम्प्लॉय खुश रहें। फिर हम बाहर देखते हैं कि कंज्यूमर है भैया, बाहर हमने जिसको सामान बेचना है हम उसको पागल तो बना नहीं सकते, ऐसा प्रोडक्ट नहीं बेच सकते कि जो उसके ऊपर हानिकारक हो जाए। तो इसीलिए वेलफेयर आपको सेटिस्फैक्शन देखना पड़ेगा कंज्यूमर का। The consumer should be provided quality goods at reasonable price. उनको क्या करना है, क्वालिटी वाली गुड्स प्रोवाइड करवाने हैं ऐसे प्राइस पर जो बहुत हाई ना हो। ऐसा नहीं आप पार्ले जी का दो रुपये का बिस्कुट जो है मार्केट में दस रुपये का बेच रहे हो, तो वो क्या है बहुत हाई प्राइस हो जाएगा। तो रीजनेबल प्राइस की कितनी उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी है उसके हिसाब से प्राइस उसको रीजनेबल रखे ताकि हर व्यक्ति उसको खरीद सके। The taste is liking and requirement of the consumer should be given due weightage. जो भी आ, मार्केट में आपकी कंज्यूमर है, उनका टेस्ट क्या है, उनकी लाइक क्या है, उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, उनको आप वेटेज दो, उनको भी आपको ध्यान में रखो, आप उनके ध्यान में रख करके चीज़ों को बनाओ। The business is meant for consumer and their satisfaction should be the main objective of the business. जो बिजनेस होता है वो कंज्यूमर के लिए ही होता है। आप बिजनेस बना रहे हो ताकि कंज्यूमर को सेटिस्फाई कर सको, इसीलिए जो है मेन ऑब्जेक्टिव आपका यही होना चाहिए कि सेटिस्फैक्शन ऑफ कंज्यूमर कैसे किया जाए। सेटिस्फैक्शन ऑफ शेयर होल्डर, ना आप जहाँ से भी पैसा लेकर के आए हो उस इंसान का भी आपके बिजनेस में बहुत ज़्यादा नज़र होगी, आपको बहुत ज़्यादा वो देखेगा कि यार ये सही कर रहा है, ये गलत तो नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि उसका पैसा लगा हुआ है। आज के टाइम में आप जो है पाँच सौ रुपये हुक्के पे उड़ा दोगे आपको बुरा नहीं लगेगा, बट वहीं पे अगर आपको अपने दोस्त को पचास रुपये देने हो ना तो आपका कलेजा जलेगा। तो ये क्या होता है कि आप जहाँ पे पैसा देते हो, जहाँ पे आपको जो है चीज़ें इन्वेस्ट कर रहे हो, वहाँ आपका क्या होगा, आपको सेटिस्फैक्शन चाहिए होगा कि यार ये मुझे जो है मेरे पैसे का गलत उपयोग ना करे, मुझे वापस दे दे, उड़ा ना दे, ख़त्म ही ना कर दे। In the present business world ownership and management are in two different hand. आज के जो टाइम है उसमें ऑनरशिप एंड मैनेजमेंट अलग अलग हाथों में होती है। ऑनरशिप हो सकता है, ऑनरशिप जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो अंबानी के हाथ में है, बट वो हर डिसीजन नहीं ले रहा, उसने इतना पैसा कमाया है तो ऑब्वियसली इतना पैसा कमा रखा है तो अच्छे अच्छे C A, C S, C M A या फिर ऐसे ऐसे अथॉरिटी रखी होंगी जो फाइनेंस देख रही होंगी, बड़े बड़े अच्छे जो बाहर की यूनिवर्सिटी से बहुत पढ़ के लिख के आए होंगे, उन लोगों को जो है उन्होंने मैनेजमेंट पकड़ा रखा होगा कि भाई अब मैं अंबानी हूँ, मैंने इतना काम किया है तो मैं तो भाई घूमूंगा, मैं अपना टाइम अपनी फैमिली को दूंगा, हर जगह थोड़ी ना बिजनेस में एक एक जगह पे देखूंगा कि ये कंपनी में क्या हो रहा है, उस कंपनी में क्या हो रहा है, इस ऑफिस में क्या हो रहा है, I can't do that. ठीक है, तो ऑनरशिप और मैनेजमेंट दो अलग अलग हाथों में हो, ऐसा हो सकता है। The shareholder are spread all over the country and they have no say in the day-to-day working of the business. आज के टाइम में जो शेयर होल्डर है ना किसी कंपनी का, वो कम जो पूरे देश में फैला हुआ होगा। जैसे कि आज के टाइम में शेयर मार्केट है, शेयर मार्केट के थ्रू मैं जो हूँ रिलायंस की कंपनी में इन्वेस्ट कर सकती हूँ, उसका शेयर खरीद सकती हूँ और उसका शेयर होल्डर बन सकती हूँ। वहीं पे आप मान लो चेन्नई से हो, कल कोलकाता से हो, कन्याकुमारी से हो, अपना कश्मीर से हो या कहीं से भी हो, आप भी ऐसा कर सकते हो। तो जो शेयर होल्डर है वो जगह जगह पूरे देश में फैले हुए होते हैं और वो डे टू डे वर्किंग नहीं देखते हैं बिजनेस की। तो इसलिए वो क्या होता है, उनका जो Uh, उनकी जो सेटिस्फैक्शन है वो इंपॉर्टेंट है, उनका जो राइट है वो आप ध्यान से देखो। The management should given responsible return on the money invested by the share holder. अब मैनेजमेंट का ये काम है कि वो रीजनेबल रिटर्न दे उन लोगों को जिन्होंने पैसा शेयर होल्डिंग जो उन्होंने शेयर होल्डर्स ने जो पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है उसके हिसाब से उनको रिटर्न भी मिले। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ठीक है, तो objective of humans, human objective में आपके कौन कौन से पॉइंट आ गए, एम्प्लॉयज़ का ऑब्जेक्टिव, कंज्यूमर का objective and the main point share holder का ऑब्जेक्टिव, क्योंकि पैसे देने वाला वही है।
Now come to the third point, that is your social objective और social responsibility of the business. इसका एक पॉइंट, अगर आप बिजनेस पढ़ रहे हो ना तो आपका एक बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा नहीं कहूँगी पर बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, that is your social business से रिलेटेड ही कि आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और एथिक क्या है, तो उसका चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे भी आपका क्वेश्चन आता है तो वो भी आप अच्छे से कीजिएगा। Without the society business can not exist, the and society expect more from the business than merely earning profit. अब क्या है, जो बिजनेस है वो सोसाइटी के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकता और इसीलिए वो जो है प्रॉफिट अर्न करने से ज़्यादा कुछ भी एक्सपेक्ट करता है। जैसे कि to make goods and service available, to make goods and service available, अपने गुड्स एंड सर्विस अवेलेबल कराना, सप्लाई क्वालिटी गुड्स, क्वालिटी वाले गुड्स अवेलेबल कराना मार्केट में, to supply quality goods to reasonable price, reasonable price वाले सप्लाई कराना अपने गुड्स को, cooperation with the government, government के साथ कोऑपरेशन करना, to decide location of plant, plant का लोकेशन कहाँ होगा, रिसर्च करना, डायनामिक लीडरशिप, ये सारी चीज़ें आपकी इन्वॉल्व हो जाती हैं जहाँ पे आपके सोसाइटी के बारे में इन्वॉल्वमेंट होती है। तो ये था आज का टॉपिक जिसमें we have discuss about the objective of business. I hope आपको समझ में आया हो, बहुत अच्छे से पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छे से समझ में आए, बट स्टिल अगर कोई कन्फ्यूजन है तो please let me know in the comment box. Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health and do not forget to subscribe the channel and do not forget to hit the bell icon. इतना बोलती हूँ यार, कर लो यार सब्सक्राइब। चलो टाटा, बाय बाय।